जय हिंद दोस्तों, उम्मीद है आपने थंबनेल देखकर ही समझ लिया होगा कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने इस वर्ष आयोजित होने वाले aero india show की घोषणा कर दी है। ये इस कार्यक्रम का चौदहवां संस्करण होगा, जिसे 13 से 17 फरवरी के बीच बेंगलुरु की yelahanka एयरफोर्स स्टेशन में आयोजित किया जाएगा। खास बात है कि इस बार आयोजित होने वाला ये इवेंट पूरे एशिया महादेश का सबसे बड़ा एयर शो होने वाला है, जो हमारे लिए सच में प्राउड की बात है। तो आज इसी विषय पर बात करेंगे कि aero india कार्यक्रम क्या है, इसके आयोजन के क्या मायने हैं। जाहिर सी बात है, कोई भी देश बिना मतलब कि इतने महंगे एयरक्राफ्ट को क्यों उड़ाएगा, अपने डिफेंस प्रोडक्ट को क्यों शो करेगा, क्योंकि हम नॉर्थ कोरिया तो है नहीं। साथ ही ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि 1996 से आयोजित होने वाली इस शो की इतनी लोकप्रियता क्यों है, इस कार्यक्रम के आयोजन से डिफेंस इंडस्ट्री पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो आप बस इस छोटे से वीडियो में बने रहिए, कमाल की जानकारी देंगे। साथ ही aero india द्वारा जारी किए गए इसके ऑफिशियल teaser को भी देखेंगे। देखिए, डिफेंस प्रोडक्शन इंडिया का ऑफिशियल ट्वीट है। इसमें इन्होंने बताया है कि 13 से 17 फरवरी के बीच बेंगलुरु में एशिया का सबसे बड़ा एयर शो इवेंट ऑर्गेनाइज किया जाएगा। लेकिन सबसे पहले ये समझते हैं कि aero india क्या है। देखिए, ये कार्यक्रम एक प्रकार का वैश्विक विमानन व्यापार मेला है, जो एरोस्पेस इंडस्ट्री के साथ साथ विमानन रक्षा उद्योग को राष्ट्रीय निर्णय निर्माताओं के लिए अपने प्रोडक्ट, टेक्नोलॉजी और समाधान को प्रदर्शित करने का अवसर प्रदान करता है। हालांकि ये शो काफ़ी पुराना है, जिसे तकरीबन 1996 से ही लगातार हर दो वर्ष के अंतराल पर आयोजित किया जाता रहा है और तब से अभी तक इसके थर्टींथ एडिशन कंप्लीट हो चुके हैं। इस बार aero india का ये शो चौदहवां संस्करण है, जिसे बेंगलुरु के yelahanka एयरफोर्स स्टेशन में आयोजित किया जाएगा। उम्मीद है आपने इस एयर शो को जरूर देखा होगा। बहुत ही कमाल का शो होता है। इस शो में देश विदेश के लगभग जितने भी एडवांस एयरक्राफ्ट होते हैं ना, उन सबको उड़ाकर और तरह तरह का मनूवर करके दिखाया जाता है। अगर आप वहां जाकर देखना चाहते हैं तो अभी भी इसके टिकट ऑनलाइन बुक हो रहे हैं। शायद इसके टिकट का प्राइस 500 से 5000 के बीच में होता है। वैसे जब भी आपको मौका मिले इस इवेंट में अपने परिवार या बच्चों के साथ जरूर शामिल होइए। कमाल का शो होता है, इसे देखकर आपको बहुत कुछ सीखने या जानने का मौका जरूर मिलेगा। खैर, आइए अपने विषय वस्तु पर आते हैं। तो इस वर्ष का theme है the runway to billion opportunity. इसे याद रखिएगा, हो सकता है आपसे परीक्षा में पूछ लिए जाएं। इस कार्यक्रम को डिफेंस मिनिस्टर के अलावा drdo, indian air force, isro और शामिल हुए बहुत सारे एग्जीबिटर्स के सहयोग से आयोजित किया जाता है। वैसे इस साल 24 देशों के 650 से ज़्यादा एग्जीबिटर्स इस कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। अगर आप एग्जीबिटर्स का मतलब नहीं समझते हैं तो सामान्य शब्द में ये समझिए कि जो व्यक्ति या उनकी टीम इस कार्यक्रम में अपने प्रोडक्ट को प्रदर्शित करेगा या अपने कला को प्रदर्शित करेगा, वैसे लोग एग्जीबिटर्स कहलाते हैं। आमतौर पर लोगों की उत्सुकता इसी बात की होती है कि कार्यक्रम में ज़्यादा से ज़्यादा एग्जीबिटर्स शामिल हों, ताकि शो और ज़्यादा रोमांचकारी हो सके। खैर, बताया जा रहा है कि इस बार का aero india show पूरे एशियन कॉन्टिनेंट का सबसे बड़ा एयर शो होने वाला है, जो हमारे लिए प्राउड की बात है। इसके लिए aero india ने अपना ऑफिशियल teaser वीडियो भी जारी किया है। आइए पहले इसे देख लेते हैं, उसके बाद समझेंगे कि इस कार्यक्रम का इम्पोर्टेंस क्या है।
देखिए, इस कार्यक्रम के तहत भारत डिफेंस और एरोस्पेस के निर्माण में एक यूनिक अपॉर्चुनिटी प्रदान करता है, क्योंकि आपको पता होगा जब से हमने आत्मनिर्भर भारत पे काम करना शुरू कर दिया है, हमारा देश बड़ा और जटिल रक्षा प्लेटफॉर्मों का घरेलू निर्माण करने वाली नीति का केंद्र बिंदु बनते जा रहा है। आपने देखा होगा कि लगभग हर तरह के डिफेंस इक्विपमेंट स्वदेशी रूप से विकसित किए जा रहे हैं, चाहे वो सबमरीन हो, तेजस जैसे एयरक्राफ्ट हो, ब्रह्मोस मिसाइल हो, तरह तरह के वेपनरी हो या फिर स्पेस के क्षेत्र में डेवलपमेंट हो। आगे है aero india का यह कार्यक्रम हमारे देश में इन्वेस्टमेंट और मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम को बूस्ट करता है, एंटरप्राइजेस को सपोर्ट करता है, साथ ही टेक्नोलॉजी लेवल और देश के इकोनॉमिक ग्रोथ को इन्हेंस करता है। इसलिए इस कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। 1956 से अभी तक जितने भी एयर शो हुए हैं सबके डिटेल यहाँ है, अगर आप इसे नोट डाउन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। वैसे ये कार्यक्रम एक बहुत ही प्रीमियर इवेंट होता है जो अंतर्राष्ट्रीय और भारतीय सैन्य और सिविल एयरक्राफ्ट निर्माताओं और उनके सपोर्ट इंडस्ट्री को भी आकर्षित करता है। इस कार्यक्रम में बहुत सारे देशों के सैन्य अधिकारी, बिजनेस विजिटर्स और सरकारी गणमान्य लोग शामिल होते हैं, जिससे हमारे देश की एक बेहतर छवि प्रदर्शित होती है। तो इस बार का aero india show काफी भव्य होने वाला है, आप इसे जरूर देखिएगा। इससे जुड़ा कोई भी सवाल कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। चैनल सब्सक्राइब करके हमारा सपोर्ट जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।